Very good evening to all of you. आप सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का द हिंदू का सेकंड Editorial पढ़ेंगे जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Births and Rights इसका टाइटल है। आर्टिकल में जो इशू डिस्कस किया गया है वो है असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक से पैदा होने वाले बच्चों को कैसे रेगुलेट किया जाए। ऐसे बच्चे जो कि नेचुरली पैदा नहीं होते हैं, जिनको उनके माँ बाप दवाओं और डॉक्टर्स के सहारे पैदा करवाते हैं। देखेंगे डिटेल में। ये आपका आज का Quiz है, मोटिवेशन Quiz। अगला आधा पौना घंटा आप जो भी इन्वेस्ट करेंगे और जो भी सीखेंगे, ग्रामर, वोकैब, वो सब का सब इस पर अप्लाई होगा। फर्स्ट क्वेश्चन आरसी का है, ढंग से आर्टिकल को पढ़ना। सेकंड क्वेश्चन आपको वन वर्ड मिलेगा। थर्ड में स्पेलिंग एरर है और फोर्थ में आपको ग्रामर के दो एरर्स को फाइंड करना है। सेशन के लास्ट में इसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। भी पूरे मन से एक ट्राई आप इसको दे सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है Births and Rights. देखिए Births तो आप जानते ही हैं जन्म, और राइट्स मतलब आपके हक, आपके अधिकार। क्या कहना चाह रहा है मालूम चलेगा इसके टाइटल पैराग्राफ से। कह रहा है laws on reproductive rights must recognise differences in orientation and relationship choices. कह रहे हैं जो लॉज आ रहे हैं ना, जो कानून आ रहे हैं, जो सरकार बनाने की कोशिश कर रही है, और किस पे? हमारे रिप्रोडक्टिव राइट्स पे। रिप्रोडक्टिव राइट्स का मतलब है बच्चा पैदा करने के अधिकार। रिप्रोडक्शन का मतलब यही होता है ऑफस्प्रिंग को दुनिया में लाना, प्रजनन करना, बच्चों को पैदा करना। तो जो हमारे कानून, कानून जो बन रहे हैं बन, या बनने जा रहे हैं रिप्रोडक्टिव राइट्स पे, बच्चा पैदा करने के अधिकार पे, कह रहे हैं इन राइट्स को, इन लॉज को पहचानना ही चाहिए, रिकॉग्नाइज करना ही चाहिए दो चीज़ों को। पहली चीज़ है जो डिफरेंसेज है ओरिएंटेशन में, और दूसरी चीज़ है जो डिफरेंसेज है रिलेशनशिप चॉइसेस में। समझ रहे हो? अब ये दोनों चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ, ये चीज़ें हैं क्या। रिलेशनशिप चॉइसेस का मतलब है आप किसी पर्सन से शादी नहीं करते हो, आप उसके साथ लिव इन में रहते हो, ये आपकी रिलेशनशिप की एक चॉइस है। तो अगर आप लिव इन में रहते हो तब भी आप पे लॉ अप्लाई होना चाहिए। और डिफरेंस इन ओरिएंटेशन का मतलब है आपका ओरिएंटेशन, आपका रुझान ही अलग है। आप सेम सेक्स मैरिज के अंदर हो, आप मेल हो और दूसरे मेल से शादी करके बैठे हो, या फीमेल हो किसी दूसरी फीमेल से आप शादी करना चाहते हो या की हुई है आपने। तो अगर आप इस तरह के आदमी भी हो, इस तरह के पर्सन भी हो, तो भी आपके लिए लॉज होने चाहिए। जो भी लॉ बने उसमें आपकी भी पहचान रखी जाए। आ गया समझ में? बस इसी तरह के लोगों पे आज का आर्टिकल लिखा हुआ है, एल जी बी टी क्यू और लिव इन रिलेशनशिप वाले कपल्स। लॉज आपका सब्जेक्ट है, मस्ट रिकॉग्नाइज आपकी वर्ब है, ओरिएंटेशन मतलब आपकी प्रवृत्ति, आपका इंक्लिनेशन, आपकी प्रेफरेंस, आपका रुझान। चलिए सिंपल आर्टिकल है। अब फटाफट से क्या करेंगे, सारी वोकैब देखेंगे इस आर्टिकल की, ताकि इसको अपने बाद में स्मूथली पढ़ते जाएं। ये अपनी वोकैब शीट है।
पिछले सारे वर्ड्स आपको इसमें मिलेंगे, रोज़ अपडेट करता हूँ। लास्ट के अंदर, एंड के अंदर आपको अपडेट किए हुए वर्ड्स ऐड किए हुए मिल जाते हैं। इस शीट को आप अपने टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हो। सुबह सात बजे इस ग्रुप के अंदर मैं आपको पीडीएफ भी दे देता हूँ, जो आर्टिकल मैं शाम को पढ़ाने वाला होता हूँ। इसी ग्रुप को ज्वाइन करना। आज कौन कौन से वर्ड हैं? चार ही हैं अपने पास, इंपेरेटिव, बिविल्डरिंग, रेट्रोग्रेस और कॉग्निसेंट। तीन तो पुराने हैं, इंपेरेटिव, बिविल्डरिंग और रेट्रोग्रेस, एक है नया। फटाफट देख लेते हैं। इंपेरेटिव का मतलब है एक एसेंशियल ड्यूटी या अर्जेंट ड्यूटी, ऐसा फ़र्ज जो आपको अदा करना ही है, मॉरली भी ज़रूरी है और वैसे भी इमरजेंसी इमरजेंसी आपको करना ही पड़ेगा, है ना, एसेंशियल है। It is an imperative that politician should be articulate in their speech. ये एक इम्पेरेटिव है, एक एसेंशियल ड्यूटी है कि जो पॉलिटिशियन है उनको साफ साफ अपने स्पीच को रखना चाहिए, आर्टिकुलेट होना चाहिए, घुमा फिरा के नहीं बोलना चाहिए। आर्टिकुलेट का मतलब होता है क्लियर। तो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि जो भी नेता है वो सही वादे करे, साफ साफ वादे करे, घुमा फिरा के ना बोले, आर्टिकुलेशन में रखे, है ना। इसको नेसेसिटी भी बोलते हैं इम्पेरेटिव को, ऑब्लिगेशन भी बोलते हैं और एग्जीजेंसी भी बोलते हैं। तो इम्पेरेटिव नाम के वर्ड को आज आप आर्टिकल में देखेंगे एडजेक्टिव फॉर्म में। बिविल्डरिंग का मतलब होता है जो आपको चकरा दे आपका दिमाग, समथिंग that confuses you. और क्यों? क्योंकि वो बड़ी कॉम्प्लेक्स और इमोशनल है, है ना। आपको बहुत ज़्यादा उत्तेजित कर दे, बहुत कॉम्प्लेक्स हो, आपका दिमाग चकरा दे, ऐसी चीज़ कहलाती है बिविल्डरिंग। तो बिविल्डरिंग एक सिनोनिम है बैफलिंग, ये आप आज आर्टिकल में देखने वाले हैं। Technology is developing with a bewildering pace. Technology जो है, तकनीक जो है वो डेवलप हो रही है एक चकरा देने वाली रफ्तार से। चार पाँच साल में पूरी टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती है, है ना। तो बहुत चकराने वाली बात है अगर आप इसको ध्यान से समझे तो। बिविल्डर नाम की वर्ब से बना हुआ है। बिविल्डर का मतलब ही होता है किसी को चक्कर दिलाना। चलो एक और वर्ड है रेट्रोग्रेस, कई बार कर चुके हैं। प्रोग्रेस मतलब आगे जाना, रेट्रो मतलब पीछे, रेट्रोग्रेस मतलब पीछे आना, समझ गए ना। प्रोग्रेस, रेट्रोग्रेस। गेट वर्स होना या किसी बैड बिहेवियर की तरफ गो बैक कर जाना। पहले आप सिगरेट शराब पीते थे, फिर आपने छोड़ दी पीनी, फिर किसी दिन ऐसा हुआ आपने फिर से पीने लगे, तो आप रेट्रोग्रेस कर गए हो फिर से अल्कोहलिज्म और स्मोकिंग की तरफ, है ना, retrogress. Covid nineteen has caused the world economy to retrogress to where it was a decade ago. Covid nineteen ने कोज कर दिया है, पूरी इकॉनमी को धक्का मार दिया है कि वो रेट्रोग्रेस करे, फिर से पीछे आ जाए, और कहाँ पे, जहाँ पे ये दस साल पहले हुआ करती थी। दो हज़ार इक्कीस में दो हज़ार ग्यारह की अर्थव्यवस्था के साथ हम जी रहे हैं, है ना। तो रेट्रोग्रेस, रेट्रोग्रेड, ये वर्ड्स आप आज आर्टिकल में देखने वाले हैं। रेट्रोग्रेशन इसका नॉन फॉर्म होता है। एक नया वर्ड बता देता हूँ, कॉग्निसेंट। कॉग्निसेंट का सीधा सा मतलब होता है अवेयर या इन्फॉर्म्ड। किसी चीज़ के बारे में आपको ज्ञान हो, संज्ञान हो, आपको पता हो क्या चीज़ हो रही है, है ना। Rash drivers are not are often not cognizant of the danger cause to lives of the others. ये कोज्ड कर लेना, यहाँ पे डी लगा लेना। रैश ड्राइवर्स जो होते हैं ढंग से गाड़ी ना चलाने वाले जो लोग होते हैं अक्सर वो कॉग्निसेंट नहीं होते हैं, अक्सर उनको अवेयरनेस नहीं होती है उस डेंजर की जो कोज करते हैं वो दूसरों की ज़िंदगियों को। तो अपनी ज़िंदगी की तो उनको परवाह होती नहीं है, है ना, तेज़ गाड़ी चला रहे हैं, बाइक घुमा रहे हैं गोल गोल, दूसरों की ज़िंदगियों की परवाह भी नहीं करते हैं, उनको दूसरों की लाइफ का भी नहीं पता होता कि हम कितना डेंजर उनको डाल रहे हैं। कॉग्निसेंट नहीं होते इस मामले को लेके। इसको कॉन्शियस या नोइंग भी बोलते हैं। कॉग्निजेंस इसकी नाउन फॉर्म है, कॉग्निजेंस का मतलब ये होता है अवेयरनेस, समझ गए। तो ये वर्ड भी आ जाएगा कॉग्निसेंट। इसके बाद ऑफ आता है हमेशा। तो यही चार वर्ड्स हैं अपने पास जो इस आर्टिकल में आज आप देखने वाले हो मोटे मोटे, है ना। अब एक समरी मैं आपको दूंगा आर्टिकल की ताकि आपको समझ में आए किस बारे में लिखा हुआ है, और साथ में ऐड भी कर दूं।
अगर आप किसी ऐसे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो जहाँ पे Current Affairs का बहुत बड़ा सिलेक्शन में रोल है, जैसे कि बैंक की, यूपीएससी की, स्टेट पीएससी की, तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा एक all in one source for current affairs, CareersCloud app। यहाँ पे इनकी एक टीम है एक्सपीरियंस टीचर्स की, जो दिन भर के सारे Current Affairs को इकट्ठा करके आपको दे देते हैं एक पीडीएफ शाम में। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं के अंदर ये पीडीएफ आपको मिलेगी। साथ में मिलेंगे आपको दो Quiz हर रोज, ताकि इस पीडीएफ में जो आप सीखो उस Quiz पे आप अप्लाई करके अपना लेवल चेक करो अपनी। अब इसी पीडीएफ को जो डेली वाली है ये वीकली और मंथली में भी बना देते हैं, बड़े बड़े मोटे मोटे Current Affairs के जो पॉइंट्स हैं उनको लेकर के। इस तरह से पिछले छह महीने का सारा Current Affairs ऐप अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में Quizzes के साथ। इन्होंने टॉपिक वाइज भी अलग किया हुआ है, साइंस के अलग कर दिया, इकोनॉमी अलग कर दिया, बैंकिंग वालों का कैप्सूल ही अलग है, और स्टेट वाइज भी अलग अलग किया हुआ है। अगर आप स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं अपनी, तो फोर नाइनटी नाइन का कोर्स है।
आप यूज़ करें Coupon Code YET10, साथ ही गोल्ड कॉइन्स यूज़ करें पचास रुपये के, चार सौ निन्यानवे का कोर्स मिलेगा चार सौ एक रुपये में।
अगर Current Affairs आपकी कमजोरी है तो एक डेढ़ महीना इस ऐप पे दो, अपनी कमजोरी पे वर्क करो। चलिए फटाफट से समरी लेंगे आर्टिकल की, बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। आपने सुना होगा कुछ कपल्स के बच्चे पैदा नहीं होते हैं क्योंकि उनकी बॉडी में कोई वीकनेस होती है। कभी-कभी मेल की बॉडी में, कभी-कभी फीमेल की बॉडी में और कभी-कभी दोनों की बॉडीज़ में। अब ऐसे कपल्स के लिए साइंस बहुत आगे आ चुका है। साइंस के सहारे आप बच्चों को पैदा करवा सकते हो। इवन लैब में भी बच्चे पैदा हो जाते हैं, टेस्ट ट्यूब बेबीज़। अब ये जो सारी प्रोसेसेस है, है ना, surrogate mothers, IVF, test tube babies, इन सारी प्रोसेसेस के अंदर लॉ का मिसयूज़ बहुत होता है। इस मिसयूज़ को रोकने के लिए और इस पूरे फील्ड को रेगुलेट करने के लिए कैसे आप डॉक्टर के पास जाएंगे, किस तरह का डॉक्टर होगा, कहीं वो आपका फ़ायदा ना उठा ले, कितने वो पैसे आपसे लेगा, इस पूरे फील्ड को रेगुलेट करने के लिए सरकार लाई है कानून। इस, इस बिल का भी राज्यसभा में पास होना बाकी है। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि सबसे पहले वी वेलकम दिस बिल. इस बिल की इंडिया को बहुत ज़रूरत है, आपने बहुत अच्छा काम किया इस बिल को बना के। बस इसमें एक ही दिक्कत रह गई, दिक्कत ये रह गई कि आपने इंडियन माइंडसेट को रख करके इस बिल को बनाया है। इस बिल में उन लोगों को आपने जगह नहीं दी है जो रिलेशनशिप जो है लिव इन में रहते हैं और या फिर जो लोग एलजीबीटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि इतना प्रोग्रेसिव बिल है तो इनमें इन दोनों जो है
कैटेगरी के लोगों को भी शामिल किया जाए। ये भी इंसान है और सरकार का धर्म तो यही होता है कि अपने सभी सिटीजन्स को बराबरी से ट्रीट करे। तो अगर कोई एलजीबीटी है या कोई लिव इन में भी रहता है तो भी उसका अधिकार है, उसका हक है कि इस बिल का फ़ायदा उसको भी मिलना चाहिए। बस आज इसकी यही समरी है। इन लोगों के ऊपर थोड़ा सा फोकस रखा गया है, है ना। आज की टोन है एथिकल और राइचस। ये टोन आपको बताती है क्या सही है क्या गलत है। राइचस मतलब जो आपको सही और गलत का पहचान करवाए, एथिकल भी वही होता है। चलिए शुरू कर लें आर्टिकल को। उससे पहले अपनी ऐप को डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर से, Yet Your English Tutor. इसी वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक भी डाल रहा हूँ पिन कमेंट में। ऐप का फ़ायदा ये है कि आपको मिलेंगे यहाँ पे क्वालिटी कोर्सेज अफोर्डेबल प्राइसेस में, जैसे बेसिक से एडवांस्ड इंग्लिश राइटिंग का। हर कोर्स को मैं खुद डिज़ाइन करता हूँ, वीडियो मैं खुद ही बनाता हूँ। जैसे इस कोर्स में आपको सिखा रहा हूँ बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक राइटिंग कैसे करनी है, ग्रामर इंक्लूडेड है, किसी भी एग्जाम के लिए कैसे लिख सकते हो आपको यहाँ पे सिखाया जा रहा है। जब भी आप कोर्सेज ज्वाइन करते हैं आपको डे वन से यानी फर्स्ट वीडियो से ही एक्सेस मिलेगा। इस कोर्स की कीमत है सिक्स डबल नाइन, आपको मिलता है फोर डबल नाइन में Y T two hundred code को यूज़ करके। अब प्राइसेस बढ़ेंगे, जीएसटी लगना शुरू होने वाला है, उससे पहले फ़ायदा उठा सकते हो। बैंकिंग का कोर्स भी है, clerical PO, prelims plus mains. यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिस करवाता हूँ, जो आपने अभी तक सीखा है उसको कैसे पेपर के अंदर प्रैक्टिस करना है, हर तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। इस कोर्स की कीमत है वन डबल नाइन, आपको मिलता है वन ट्वेंटी फाइव में वाई टी कॉम्बो कोड को यूज़ करके। दस दिनों की एडिशनल वैलिडिटी भी मिल रही है इसी कोड के साथ, है ना, यूज़ कर लेना इसको। एसएससी का कोर्स भी है प्रीलिम्स का, बैंकिंग का प्रीलिम्स भी अलग से पचास पचास रुपये में, आप इनका फ़ायदा भी उठा सकते हो। ऐप रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। अपने कोर्सेज अब आईओएस पे भी अवेलेबल हैं, अगर आईफोन में एक्सेस करना चाहते हो तो इस नंबर पर मैसेज करना, आपको समझा देंगे। चलिए, कह रहे a bill that the government of the land intends to make law can not be exclusivist at the very outset, and at least with the time of passage it is imperative that it loses its biasness. कह रहा है एक ऐसा बिल, एक ऐसा कानून, बिल का मतलब क्या होता है, जो कानून बनना बाकी है, सरकार ने सोचा है कानून बनाएंगे, बिल बन जाएगा एक्ट जब वो कानून पास होगा। कह रहा है एक ड्राफ्ट कानून, एक बिल, और कौन सा बिल, जिसको जो हमारी द गवर्नमेंट है, जो सरकार है, और कौन सी ऑफ द लैंड, जो लैंड की सरकार है। गवर्नमेंट ऑफ द लैंड का मतलब है किसी भी एरिया के अंदर अधिकार रखने वाली सरकार। करे एक ऐसा बिल जिसको उस एरिया की सरकार जो है इंटेंड करती है कि लॉ के अंदर बदलेगी, उस बिल को कानून बनाएगी। कह रहा है ऐसा जो बिल है ना वो हो नहीं सकता है, कैन नॉट बी. अच्छा क्या नहीं हो सकता, एक्सक्लूसिविस्ट। एक्सक्लूसिविस्ट का मतलब है एक्सक्लूड करने वाला, कुछ लोगों को अपने दायरे में जानबूझ के ना लेने वाला। और कहाँ पे, अपने वेरी आउटसेट पे, अपने प्रिसाइज बिगनिंग के अंदर। आउटसेट मतलब किसी चीज़ की शुरुआत, बिगनिंग, इसको ऑनसेट भी बोलते हैं। तो कह रहा है कोई भी बिल जिसको उस एरिया की सरकार चाहती है कानून बनाना, जैसे इस बिल को हमारी सरकार चाहती है, कह रहा है कोई भी ऐसा बिल एक्सक्लूसिविस्ट नहीं होना चाहिए अपनी शुरुआत से ही। शुरू से ही सरकार ने कुछ लोगों को बाहर रखा हो इस बिल में, ऐसा बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है।
और एंड एटलीस्ट कम से कम with the time of passage, वक्त के साथ में, with the time of passage कह रहा है इट इज़ इम्पेरेटिव, ये बड़ा ज़रूरी है, ये बड़ा एसेंशियल है दैट वो ये कि ये लूज़ कर दे अपनी बायसनेस को, ये अपने अंदर के एक तरफा ख्यालों को, बायसनेस को धीमे धीमे छोड़ता जाए पीछे। आया समझ में? तो शुरू में तो वैसे भी कोई बिल जो है बायस नहीं होना चाहिए, और अगर बायस्ड है भी तो वक्त के साथ में अपनी बायसनेस को उस बिल को ख़त्म कर देना चाहिए। थोड़ा सा ट्विस्टेड लिखा हुआ है लेकिन आसान है। आप सब्जेक्ट वो पकड़ो, बिल की वो है कैन नॉट बी, बिल के लिए रिलेटिव क्लोज आया that the government intends, government की वो होगी इंटेंट्स, है ना। एक्सक्लूसिविस्ट का मतलब है जो एक्सक्लूड करने वाला हो, इसका बिल्कुल उल्टा होता है इंक्लूसिव, जो इंक्लूड करने वाला हो, सबको अपने दायरे में लेने वाला हो। इट की वो है इज इंपेरेटिव, आप देख चुके हो, इसेंशियल और अर्जेंट हो, जो जरूरी हो। यहाँ पे इट की वर्ब है लूजेस, है ना, लूज एक वर्ब है। और बायस का मतलब होता है प्रेजुडिस, आपका एक तरफा ख्याल, किसी चीज़ को लेके पक्षपात। आउटसेट का मतलब होता है किसी चीज़ की शुरुआत, ऑनसेट का मतलब भी होता है किसी चीज़ की शुरुआत। आउटसेट एक न्यूट्रल वर्ड है, ऑनसेट जो है जनरली नेगेटिव वर्ड के साथ, नेगेटिव जो है कॉन्टेक्स्ट में यूज किया जाता है। जैसे the onset of pandemic, pandemic की शुरुआत है ना, the onset of recession, recession की शुरुआत। ऑनसेट इज अ, यहाँ लिख देता हूँ, इज अ नेगेटिव वर्ड। दोनों का मतलब है शुरुआत, आउटसेट और ऑनसेट। बढ़े आगे, ये चीज़ें क्लोज टेस्ट में बहुत काम आती हैं। फिर आप पूछते हो ना सर यहाँ पे आउटसेट क्यों नहीं आया, इसलिए नहीं आया क्योंकि ऑनसेट नेगेटिव चीज़ों के लिए यूज होता है, नेगेटिव वर्ड की जगह ये आएगा। कह रहा है it can not exclude certain categories of citizens from the benefits and rights that the law seeks to confer upon the people of the country. कह रहा है ये एक्सक्लूड नहीं कर सकता, ये पीछे नहीं छोड़ सकता, अपने दायरे के बाहर नहीं रख सकता कुछ कैटेगरी ऑफ सिटीजन्स को, सिटीजन्स की कुछ जो है अलग जातियों को, और किससे, इसके बेनिफिट्स और राइट्स से। तो किसी भी बिल में ऐसा नहीं लिखा होगा कि ये भारत के सभी सिटीजन्स पे लागू नहीं होता है, सब पे लागू होना चाहिए हर कानून। और कह रहे जो कौन से Births बेनिफिट और राइट जिनको ये लॉ सीक करता है, कोशिश करता है कि कन्फर अपॉन करे। देखिए कन्फर अपॉन का मतलब होता है किसी को कुछ देना, to give something to someone is equal to confer something upon someone. तो ऐसे राइट्स बेनिफिट्स जिसको लॉ चाहता है कि वो कन्फर अपॉन करे, प्रोवाइड करे कंट्री के पीपल को, देश के लोगों को। आ गया समझ में? वो क्या अच्छी है आज के आर्टिकल की, देख रहे हो ना। इट की वो है कैन नॉट एक्सक्लूड, ये एक्सक्लूड नहीं कर सकता है इस तरह के लोगों को इन राइट से। लॉ की वो है सीक्स, है ना, कन्फर अपॉन करना मतलब देना। अब ध्यान से समझ लो, अगर मैं आपको कुछ दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है मैंने आपको पेन दे दिया, नोटबुक दे दी तो आपने कन्फर नाम के वर्ड को यूज़ कर लिया। आप इसको यूज़ करते हैं किसी को इज्जत देने के लिए, किसी को अधिकार देने के लिए, किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देने के लिए, किसी को अवार्ड देने के लिए। अगर किसी को परमवीर चक्र मिला है तो सरकार ने उसको कन्फर अपॉन किया है ये परमवीर चक्र, समझ गए ना। तो जनरली आप जो है अच्छी चीज़ों को है ना देने के लिए अधिकार, किसी को प्रशंसा, किसी को जो पुरस्कार है ना, इस इस तरह के कामों के लिए कन्फर अपॉन नाम के फ्रेज को यूज़ करें। अब ध्यान से समझें इसकी फ़र्क, इसमें जो है खासियत क्या है। आप किसी को गिव समथिंग समवन टू कर सकते हो, लेकिन कन्फर समथिंग अपॉन समवन करते हो। आ गया समझ में? अगर मुझे एक मेडल मिला है ना, तो president conferred a medal on me या अपॉन मी, टू मत लगाया ना, कन्फर के साथ में ऑन या अपॉन आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। आज के Quiz में पूछा मैंने आपसे ये वाला, कह रहा है and that is what the A R T या assisted reproductive technology bill 2020 that was pass in the Lok Sabha on Wednesday has done by excluding two categories L G B T Q I A plus and single man. कह रहा है यही चीज़ जो है ना, that is what, यही चीज़ जो है, जो ये वाला बिल है, और कौन सा बिल जो कि पास किया गया है लोकसभा में इसी बुधवार को, कह रहे यही वो चीज़ है इस बिल ने की है। अच्छा कैसे की है? एक्सक्लूड करके दो कैटेगरीज को, दो तरह के लोगों को बाहर रख करके। पहली कैटेगरी है ये वाली और दूसरी कैटेगरी है सिंगल मैन। आगा समझ में? दैट की वर्ब है इस, इस बिल की वर्ब है हैज डन, और इस बिल के लिए रिलेटिव प्रोनाउन आया दैट, जिसकी वर्ब है वाज पास्ट, पैसिव वॉइस में। इस सेंटेंस में एक छोटा सा इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। पहले आप अपना दिमाग लगाओ, फिर मैं आपको बता देता हूँ, है ना। इतने में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ L G B T Q I A ये चक्कर क्या है। देखिए L G B T Q I A वो लोग होते हैं जिनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन थोड़ा सा अलग होता है। मैं ये सारे वर्ड्स को आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एल का मतलब लेस्बियन, ऐसी विमेन जो कि विमेन में इंटरेस्टेड होती है ना, मैन में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। और गे बिल्कुल इसका उल्टा होता है। बायसेक्सुअल आप जानते हैं जो विमेन और मैन दोनों ही तरफ से इंटरेस्टेड होते हैं, बायसेक्सुअल होते हैं। ट्रांसजेंडर भी आप जानते हैं, ये मतलब ये अलग टाइप के लोग होते हैं। फिजिकली भी ट्रांसजेंडर हो सकते हो आप, मेंटली भी ट्रांसजेंडर हो सकते हो, है ना। कुछ लोग दवाओं का सहारा लेकर के भी ट्रांसजेंडर हो जाते हैं, आदमी से औरत बन गए, औरत से आदमी बन गए, तो ये ट्रांसजेंडर होना कहलाता है। क्वीयर क्वेश्चनिंग वो होते हैं जो पहचान ही नहीं पाते हम चाहते क्या हैं ज़िंदगी में, है ना। आदमी चाहते हैं, औरत चाहते हैं, क्या चाहते हैं हम, मेल में इंटरेस्टेड हैं, फीमेल में इंटरेस्टेड है, ये बस एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। इंटरसेक्स का मतलब होता है भगवान ने आपकी बॉडी में कुछ इस तरह का आपको दिया है कि आप मेल भी कहलाते हो और फीमेल भी कहलाते हो, आप दोनों ही तरह के इंसान हो, आप इंटरसेक्स हो, दोनों के बीच के एक कड़ी हो। एसेक्सुअल लोग वो हैं जिनमें सेक्सुअल टेंडेंसी होती नहीं है, ये नॉर्मल लोगों से थोड़ा हट करके हैं, इनको सेक्सुअल जो इनकी सेक्सुअल लाइफ जो है इनकी ज़िंदगी भर नहीं होती है। लास्ट में प्लस लगाने का मतलब ये होता है इस तरह का कुछ भी और भी कुछ अजीबो गरीब हो तो उसको भी इसमें ऐड कर लेंगे, है ना। तो इसको हमने यहीं तक रखा नहीं है। तो ये L G B T Q I A की फुल फॉर्म होती है। आगा समझ में? तो इस बिल में इस तरह के लोगों को जगह नहीं दी गई है। अगर दो आदमी शादी करते हैं और वो बच्चा पैदा करना चाहते हैं डॉक्टर की मदद से, तो उन आदमियों को भी, उनके बच्चों को भी रेगुलेट नहीं किया जाएगा। चलो अब इसमें जो आपको इंप्रूवमेंट करनी थी वो समझा देता हूँ। ये पूरा बिल एक प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन्स के लिए दैट नहीं आता, समझ रहे हो आप। इसके लिए यहाँ पे दैट की जगह विच यूज़ करें, और दैट के साथ कभी भी कोमा नहीं लगाया जाता है, देख पा रहे हो यहाँ कोमे लगे हुए हैं। एक्चुअल में इसको विच लिखना चाहिए था, इसने दैट लिख रखा है, है ना। कोमा भी लगा के बैठा है, बस भाई जो है दैट की जगह विच लगाना भूल गया।
मैं रात में बनाता हूँ एडिटोरियल, देखना सुबह वाले अखबार में शायद दैट की जगह इन्होंने विच कर दिया हो, अपनी गलती सुधार ली हो। चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रॉपर नाउन कभी भी दैट नहीं लेगा, उसके लिए रिलेटिव प्रोनाउन हु या विच आएगा। कह रहा है undoubtedly the time has indeed come for such a bill for government intervention to regulate the field of fertility treatments and by seeking to establish a national registry and registration authority for all clinics and medical professionals in the segment, it will fill a vacuum. कह रहे बिना किसी डाउट के वक्त आ चुका है वास्तव में, the time has indeed come, ऐसे एक बिल के लिए, ऐसे एक कानून के लिए। तो इसकी ज़रूरत है हमें, ऐसा नहीं इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, बिल्कुल है। और कह रहे सरकारी इंटरवेंशन के लिए जो रेगुलेट करेगी, कंट्रोल करेगी इस पूरे फील्ड को, जो है फर्टिलिटी ट्रीटमेंट्स का, कैसे आप जो है डॉक्टर के सहारे अपना बच्चा पैदा करोगे, फर्टिलिटी ट्रीटमेंट कैसे करवाओगे, और कैसे सीख करके कोशिश करके इस्टेब्लिश करने की, बना देने की एक नेशनल रजिस्ट्री को, एक राष्ट्रीय डेटाबेस को और रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी को, इस डेटाबेस को मेंटेन करने वाली अथॉरिटी को सभी क्लिनिक्स और मेडिकल प्रोफेशनल्स के लिए इस सेगमेंट के अंदर। कह रहा है इस प्रकार से सरकार एक वैक्यूम को फिल करेगी, सरकार एक खाली जगह जिसमें मिसयूज हो सकता था उस निर्वात को, वैक्यूम को भर देगी। समझ में आ गया सेंटेंस? तो वक्त जरूरी था इस बिल के लिए और सरकारी इंटरवेंशन के लिए, और इस काम को करके सरकार इस इंटरवेंशन के सारे अपना वैक्यूम जो है फिल कर देगी। अब इस सेंटेंस को स्ट्रक्चर देखेंगे। टाइम की वो है has come, present perfect tense में। फर्टिलिटी ट्रीटमेंट मैंने आपको बता दिया, इसको असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं। आपको इस पर ऐसे भी लिखना पड़ सकता है, आपको वैसे भी पता होना चाहिए ना, A R T assistive reproductive technology. अच्छा, इट की वो है will fill. Vacuum आप जानते हैं इसका होता मतलब निर्वात। अब वैक्यूम की स्पेलिंग आपने देख ली है, है ना। अब चलो, अब इस वैक्यूम को मत देखो यहाँ पे, इसको यहाँ पे मत देखो, ठीक है, ऊपर देखो, चारों में से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है अपने आप से पूछो। एग्जाम का क्वेश्चन हो तो कौन सी वाली पे टिक करके आओगे? चलो, डबल यू तो आता है लेकिन सिंगल आता है सी, फर्स्ट वाली ही सही है, वैक्यूम, ठीक है। इंग्लिश में दो ही वर्ड्स हैं जिनमें डबल यू आता है, इसलिए दोनों वर्ड्स खास हैं, आपको दोनों वर्ड्स के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। पहला वर्ड है वैक्यूम और दूसरा वर्ड है कॉन्टिन्यूम। कॉन्टिन्यूम का मतलब होता है कंसिस्टेंसी, है ना। फिजिक्स का एक वर्ड है कॉन्टिन्यूम, वैसे भी यूज़ कर सकते हैं हम, है ना, आम बोलचाल की भाषा में कंटिन्यूम। दो ही वर्ड्स हैं इंग्लिश में जिनमें डबल यू आता है, इसलिए खास है, इनकी स्पेलिंग्स को ध्यान रखें। चलो आज के स्पेलिंग एरर में इन क्वेश्चंस को मैं रखूंगा। कह रहा है the bill has provisions to protect the rights of the donors, the commissioning couple and the children born out of A R T to grant and withdraw licenses for clinics and banks depending on performance factors. अब बताएगा बिल करेगा क्या। कह रहा है बिल में प्रोविजंस हैं, बिल में कुछ रूल्स हैं,
और किस लिए भाई? महफूज करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए अधिकारों को, हकों को डोनर्स के। डोनर कौन होते हैं? विकी डोनर देखिए ना आपने, कोई आदमी अपने स्पर्म्स को डोनेट कर रहा है। इसी तरह कुछ औरतें अपने एग्स को भी डोनेट करती हैं, ऐसी औरतों को जिनके अंदर एग्स नहीं बनते हैं। तो कह रहे इस तरह के प्रोविजंस इस बिल में रखे हुए हैं कि अगर आप एक डोनर हो तो आपको पैसा मिले, आपको इज्जत भी मिले, आपके हक्स को, हकों को, राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा। और किसके राइट्स को? कमीशनिंग कपल के। कमीशनिंग कपल वो कपल है जो किसी डॉक्टर का या किसी सरोगेट मदर का सहारा ले रहे हैं, जो कमीशन कर रहे हैं पूरे काम को, जो पैसा दे रहे हैं, है ना, वो कपल। और उन चिल्ड्रन का जो एआरटी से पैदा होते हैं, ऐसे बच्चे जो डॉक्टर के इंटरवेंशन से पैदा करवाए जाते हैं। और चौथा काम ये करेगा कि ग्रांट और विड्रॉ करेगा लाइसेंसेस को ऐसे क्लिनिक्स और बैंक्स के लिए, डिपेंड करते हुए उनकी परफॉर्मेंस पे। अगर वो परफॉर्मेंस फैक्टर सही नहीं दिखाते हैं, गलत काम करते हैं, ज़्यादा पैसे चार्ज करते हैं, मिसयूज़ करते हैं इस टेक्नोलॉजी का, तो उनके लाइसेंस जो है विड्रॉ भी कर लेंगे और ग्रांट भी उन लोगों को ही किए जाएंगे इस बिल के अंडर। तो इस बिल में इस तरह के काम रहेंगे। तो इसमें बिल हो गया सब्जेक्ट, हैज़ प्रोविजंस उसकी हो गई वर्ब, है ना। ये प्रोविजंस वर्ब नहीं है उसकी, एक्चुअल में हैज़ उसकी वर्ब है, निकाल लेना प्रोविजन तो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, है ना। मैं इसको निकाल दूं यहाँ से, चलो आ, चलो बिल की वर्ब है हैज़। आगे बढ़ेंगे। एआरटी आप देख चुके हो, डोनर आप समझ चुके हो, कमीशनिंग कपल वो कपल है जो पैसे देता है और चाहता है कि हमारा बच्चा पैदा हो, है ना, कमीशन करता है पूरे मामले को। कह रहा है it proposes to make it impossible for outlaws to operate within the system and profit from it while exploiting patients. कह रहा है ये ये भी प्रपोज करता है बिल कि इस चीज़ को इम्पॉसिबल बना देगा, नामुमकिन बना देगा आउटलॉज के लिए। आउटलॉ वो लोग हैं जिनको लॉ से आउट कर दिया गया है, जो कानून को बार बार उल्लंघन करते हैं, फ्यूजिटिव हैं, क्रिमिनल्स हैं, जो बार बार कानून को तोड़ते हुए पाए जाते हैं, वो आउटलॉज होते हैं। तो इस इस बिल में ये भी लिखा हुआ है कि ये कोशिश करेगा कि इन आउटलॉज के लिए वो इम्पॉसिबल बना देगा कि वो ऑपरेट करें इस सिस्टम के अंदर और इससे फ़ायदा उठाएं, प्रॉफिट फ्रॉम करें। और कब इस काम को करें? एक्सप्लॉइट करते हुए पेशेंट्स को, पेशेंट को शोषण करते हुए, उनका एडवांटेज लेते हुए। तो आउटलॉज का काम यही होता है, बच्चा पैदा करें या ना करें पर आपसे तो पाँच लाख रुपए ले ही लेंगे, है ना। तो इन लोगों को भी इम्पॉसिबल बना देगा इस बिल में, वो काम कर ही ना पाए, इस बिल आने के बाद वो अपना हॉस्पिटल चला ही ना पाए। इट की वो है प्रपोजेस, आउटलॉज आप जान गए हो। एक्सप्लॉइटिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन है, जब वो ऑपरेट करेंगे तभी वो एक्सप्लॉइट भी करेंगे, दोनों काम वो एक साथ करते हैं, है ना। खाना खाते हुए मैं टीवी देख रहा था, ये आउटलॉज जब अपना हॉस्पिटल चला रहे थे तब लोगों का शोषण भी कर रहे थे, एक्सप्लॉइट कर रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा it also plans to put an end to illegal trafficking in embryos and mistreatment of the poor coerced by the circumstances into donating eggs और स्पर्म। कह रहा है ये ये भी प्लान करता है बिल कि ये पुट एन एंड टू करेगा, ये ख़त्म कर देगा किस चीज़ को भाई? इलीगल ट्रैफिकिंग को एम्ब्रियोज के अंदर। ट्रैफिकिंग का मतलब होता है खरीद फरोख्त, इलीगल मतलब गैर कानूनी। तो भ्रूण की, एम्ब्रियो की, औरतों के एग्स की इलीगल ट्रैफिकिंग को ख़त्म कर देगा और उस मिसट्रीटमेंट को भी ख़त्म कर देगा उन गरीब लोगों की जो कोअर्स्ड होते हैं, जो फोर्स्ड होते हैं, जो पुश्ड होते हैं अपने हालातों की वजह से, उनके सर्कमस्टेंसेस की वजह से
डोनेट करने में या तो एग्स को या स्पर्म्स को, है ना। तो इस तरह के लोग भी हैं जिनको कुछ, कुछ काम नहीं है, बेरोजगारी है, तो क्या करते हैं, चलो अपना एग जा कर के डोनेट कर आते हैं, स्पर्म दे आते हैं। तो ऐसे लोगों के साथ मिस ट्रीटमेंट बहुत होता है, पैसा दिया नहीं, इज्जत मिली नहीं, है ना। तो इस तरह के लोगों को इज्जत भी मिलेगी। और अगर औरतें अपना एम्ब्रियो जो है खरीद फरोख्त करती हैं तो वो ट्रैफिकिंग इलीगल ना हो, सरकार की नज़र में हो, इलीगली ट्रैफिकिंग ना हो, इस चीज़ को भी रोकने का काम करेगा। इट की over plans, put an end to मतलब किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, ठीक है। कोअर्स का मतलब है फोर्स या पुष्ट। कोअर्स का, कोअर्जन का मतलब होता है फोर्स, है ना। कोअर्जन एक नाउन है, उसी से हमने कोअर्स नाम का वर्ब का थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव बनाया हुआ है। वो आदमी जिसके ऊपर फोर्स लगा हो, जो आदमी पुश किया हो, है ना, कोअर्स्ड। चलो अब आपसे एक सवाल है मेरा, द पुअर यहाँ पे किस तरह का नाउन है? आप सोचो खुद से। इतने में मैं एक और आपको वर्ड बताता हूँ, द पुअर पे फिर से घूम के आएंगे, ठीक है। द पुअर यहाँ पे किस टाइप का नाउन है? चलो, पुट एन एंड टू, ये एक ईडियम होती है, ध्यान रख लेना, इसका फ-, जो है फॉर्म यही है, put an end to something. इसकी एक सिस्टर ईडियम है to nip something in the bud या एट द बड। ध्यान रखें इस पे एट बहुत जगह आपको लगा हुआ मिलेगा, एग्जाम में भी लगा के देते हैं, जानबूझ के लगा के देते हैं। ये ईडियम बनी हुई है निप इन द बड। अब याद कैसे रखोगे? देखो निप का मतलब होता है चुटकी, आप बनाते हो ना हाथ से चुटकी, और बड का मतलब होता है कली। मान लो एक जंगली फूल है जिसको देख के आपको पता लग गया कि ये फूल जो है नुकसान करेगा आसपास के लोगों का, जंगली है या इस तरह का है जैसे खरपतवार है, कोई ऐसी चीज़ है, मतलब आपको पता लग गया कि नुकसान है, अगर ये पैदा हो गई तो नुकसान है। तो आप क्या करते हो, उसकी कली जो होती है ना उसको निप कर देते हो। निप का मतलब है चुटकी से दबा करके फोड़ देते हो। वहीं से इस ईडियम को हमने बनाया हुआ है। अगर आप किसी चीज़ को निप इन द बड कर रहे हो तो उस चीज़ की शुरुआती दौर के अंदर ही उस चीज़ को आप ख़त्म कर रहे हो। जैसे कोई प्रॉब्लम सरकार को दिखी तो सरकार ने प्रॉब्लम को निप इन द बड कर दिया, शुरू होने से पहले ही सरकार ने उस प्रॉब्लम को ख़त्म कर दिया। तो put an end to something और निप इन द बड, ये दो इडियम्स है, याद रखें। इन की जगह एट आता है, बस इसी पे मैं आपका ध्यान खींचना चाह रहा हूँ। निप इन ही आएगा, ऑन एट मत लगाया ना। बढ़े आगे, चलो। द पुअर यहाँ पे कॉमन प्लूरल नाउन है, पुअर एक एडजेक्टिव है, आगे द लग गया है। द पुअर का मतलब है सभी गरीब लोग जो कि सर्कमस्टेंसेस की वजह से फोर्स्ड होते हैं कि अपने अंडों को या स्पर्म्स को डोनेट करें। चलो आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। कह रहा है it is unfathomable that a bill so progressive by its very nature would glaringly exclude members of the L G B T Q I A plus community and single man. कह रहा है ये चीज़ अनफैथमेबल है। फैथमेबल मतलब जिसको फैथम किया जा सके, जिसकी गहराई को नापा जा सके। फैथमोमीटर भी यही होता है जो समुद्र की गहराई को नापता है। तो अनफैथमेबल मतलब समथिंग डिफिकल्ट टू मेजर या समथिंग डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। कह रहा है ये चीज़ समझना बड़ा ही मुम-, नामुमकिन सा है, समझ में आने वाली बात नहीं है। इट इज़ अनफैथमेबल कि एक ऐसा बिल जो इतना प्रोग्रेसिव है, जो इतना आगे की सोचने वाला है, अपने वेरी नेचर में, अपने खुद के स्वभाव में, कह रहा है वो सीधे सीधे ग्लेरिंगली एक्सक्लूड करेगा। ग्लेरिंगली मतलब खुले तौर पे, फ्लैग्रेंटली, छुपा करके नहीं, सबके सामने। वो बाहर रखेगा अपने दायरे से कुछ मेंबर्स को जो है L G B T Q I के कम्युनिटी के और सिंगल मैन को। तो ये अनफैथमेबल सी बात है कि इतना प्रोग्रेसिव बिल भी इस तरह के लोगों को अपने दकिया पने, दकियानुसी पने के कारण अपने दायरे में नहीं ले पा रहा। इट की वर्ब है इज अनफैथमेबल, आपको बता दिया, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। बिल की वर्ब है वुड एक्सक्लूड, है ना, एक्सक्लूड। नेचर मतलब स्वभाव। अ, ये कम्युनिटी आपको बता दिया मैंने, फुल फॉर्म क्या होती है। ग्लेरिंगली मतलब खुले खुले तौर पे, इन अ ग्लेरिंग या ऑब्वियस मैनर, ओपनली भी बोल सकते हो और फ्लैग्रेंटली भी बोल सकते हो। चलिए आगे बढ़े। कह रहा है as citizens these groups too have the right to exercise reproductive rights. कह रहा है नागरिक होने के तौर पे ऐसे ग्रुप्स वालों के लोगों के पास भी राइट है, अधिकार है कि वो अपने रिप्रोडक्टिव राइट्स को एक्सरसाइज करें, अपने जन्म देने के, पैदा करने के बच्चों के अधिकार को जो है उसका फ़ायदा उठाएँ। तो ये भी सिटीजन्स हैं, इनको भी बच्चे पैदा करने का अधिकार है, है ना, L G B T Q I को। चलो ग्रुप्स की वर्ब है हैव। कह रहा है the omission is particularly baffling considering that the legislation has made provisions for single women too apart from a commissioning heterosexual couple. कह रहे हैं इनका जो ओमिशन है, ओमिशन का मतलब होता है एक्सक्लूजन, दायरे से बाहर रखने का काम। कह रहा है इनको जो दायरे से बाहर रखने का काम जो ओमिशन है वो खास करके बैफलिंग है, कंफ्यूजिंग है। इस चीज़ को कंसिडर करते हुए, इस चीज़ को देखते हुए, कौन सी चीज़ कि ये जो लेजिस्लेशन है ना, ये जो कानून है, इसने बना दिया है प्रोविजंस को सिंगल औरतों के लिए भी। तो अगर आप दो लेस्बियन लेडीज़ हैं तो आप बच्चे पैदा करवा सकती हैं सरकार की, मतलब जो है इस तरह के डॉक्टर्स की मदद से, है ना। तो आपको तो हमने इस दायरे में रखा है, इस कानून के अंदर रखा है। और साथ ही साथ किसके कमीशन करने के एक हेटेरोसेक्सुअल कपल को। हेटेरोसेक्सुअल कौन सा होता है? देखो हेटेरोसेक्सुअल मतलब मेल प्लस फीमेल, जो ट्रेडिशनल नॉर्म्स होती हैं, है ना, कपल बनाने की। होमोसेक्सुअल होते हैं सेम सेक्स। तो अगर एक हेटेरोसेक्सुअल कपल है, वो कमीशन करना चाहता है एक सरोगेट मदर को, पैसे देकर के अपना बच्चा पैदा करवाना चाहता है, तो उनको तो रखा ही रखना ही था, साथ में सिंगल वुमेन को भी रखा है, लेकिन सिंगल मैन को नहीं रखा, है ना, और L G B T Q I A को नहीं रखा। तो कह रहा बस यही ज़्यादा हमें बैफलिंग लगता है कि बाकियों को लिया था तो इनको भी ले लेते, है ना। ओमिशन की वर्ब है इज, ओमिशन का मतलब है एक्सक्लूजन, लेजिस्लेशन की वर्ब है हैज मेड। याद रखें हेटेरोसेक्सुअल मतलब जो नॉर्मल नॉर्म्स होती हैं मेल प्लस फीमेल का जोड़ा, और होमोसेक्सुअल मतलब या तो दोनों मेल या दोनों फीमेल। अच्छा, और कुछ देखने वाला है इसमें ध्यान रखना, कंसीडरिंग दैट, प्रोवाइडेड दैट और गिवन दैट, तीनों एक ही बात है। वो गिवन और गिवन दैट आप जानते हो ना, वही कंसीडरिंग और कंसीडरिंग दैट में भी लगता है, वही प्रोवाइडेड और प्रोवाइडेड दैट में भी लगता है। जब दैट आ गया तो इनके बाद क्लोज आएगा, अगर दैट नहीं लगाएं, खाली गिवन, खाली कंसीडरिंग, खाली प्रोवाइडेड, तो इनके बाद में हमेशा एक ऑब्जेक्ट आता है। ये रूल हम कई बार कर चुके हैं ना, तीनों को एक साथ रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। एक सवाल है आपसे, लेजिस्लेशन नाम के वर्ड को देख करके और इसके सिंगुलर वर्ब को देख करके आपके दिमाग में क्या आना चाहिए?
चलो ये भी कर चुके हैं बहुत बार। ये सभी वो नाउन्स हैं जो देखने में आपको लगता है कि आप काउंट कर सकते हो, लेकिन वो अनकाउंटेबल हैं। ये नाउन्स कभी भी प्लूरल में यूज़ नहीं होते। इन नाउन्स को कभी भी आप एक से ज़्यादा प्लूरल वर्ब दे करके भी नहीं बता सकते हो। Artillery, equipment, paper, advice, legislation, है ना, ब्रेड, सॉफ्टवेयर, रिसर्च, इन नाउन्स के आगे कभी भी ऐसे मत लगाना। चलो बहुत बार कर चुके हैं इसको, बार बार रिपीट किया करो दिमाग में। कह रहा था union health minister said that several recommendations made by parliamentary standing committee had been considered. कह रहा मिनिस्टर साहब ने बोला कि बहुत सारी रिकमेंडेशन जो हैं, जो बनाई गई थी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा, उनको कंसीडर किया जा चुका है पैसिव वॉइस में। तो ऐसा उन्होंने बोला कि हमने बड़ी सारी रिकमेंडेशन को मान लिया है। मिनिस्टर की वर्ब है सेड, रिकमेंडेशंस की वर्ब है हैड बीन कंसीडर्ड। कह रहा है unfortunately despite expert recommendations to include both categories, the committee recommended it would not be appropriate to allow live in couples and same sex couples to avail the facility of ART, citing the best interest of the children born through ART. अब इस सेंटेंस के अंदर आपको पूरे आर्टिकल की सोल मिलेगी, ऐसा पूरा मामला हो क्यों रहा है, इसकी जड़ है ये वाली कमेटी। कह रहा है अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, बावजूद एक्सपर्ट रिकमेंडेशन के, बावजूद एक्सपर्ट्स के आपको रिकमेंड कर देने के कि इन बोथ कैटेगरीज को इंक्लूड करना, L G B T Q I और सिंगल मैन को, कह रहा है बावजूद इसके जो ये कमेटी थी ना, स्टैंडिंग कमेटी पार्लियामेंट की, इसने रिकमेंड किया कि ये सही नहीं होगा, it would not be appropriate कि हम इजाज़त दें, अलाउ करें लिव इन कपल्स को और सेम सेक्स कपल्स को कि वो फैसिलिटी को ए आर टी की अवेल कर सकें, वो डॉक्टर के पास जा कर के अपना बच्चा ए आर टी के थ्रू पैदा करवा सके। और कैसे अलाउ नहीं करेंगे, कैसा बोला उन्होंने, क्यों अप्रोप्रिएट नहीं होगा, साइड करते हुए, हवाला देते हुए बेस्ट इंटरेस्ट का उस बच्चे का जो बोर्न थ्रू होगा इस तरह के प्रोसेस से, है ना। तो कमेटी ने यही बोला कि ठीक है, वैसे तो टेक्निकली इन लोगों को भी अधिकार होना चाहिए, लेकिन हमें लगता है कि इंडिया के समाज में आज भी अगर लिव इन में जो कपल्स हैं, जो एक दो परसेंट है ना, इस तरह के कपल्स के बच्चे जो हैं वो थोड़े से परेशान होते हैं बाद में जाकर के, तो हम उनको ए आर टी की फैसिलिटी नहीं देंगे, है ना, वो इस कानून के अंदर अपना फ़ायदा नहीं ले पाएंगे। तो इंडियन सोसाइटी का हवाला देकर के कमेटी ने रिकमेंड किया, बस यही जड़ है इसकी। कमेटी की वो है रिकमेंडेड, इट की वो है वुड नॉट बी। साइटिंग का मतलब है हवाला देना किसी चीज़ को, इसको आप प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन यहाँ पे मानेंगे। लिव इन आप जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा it also recorded that given the Indian family structure and social milieu and norms, it would not be very easy to accept a child whose parents are together but not legally married. कह रहे इस कमेटी ने यह भी दर्ज किया, रिकॉर्ड किया, कागज़ पे लिख के बताया कि देखते हुए गिवन, कंसीडरिंग, प्रोवाइडेड, किसको देखते हुए भाई, इंडियन फैमिली स्ट्रक्चर को और सोशल मिल्यू को। मिल्यू का मतलब होता है सोशल एनवायरनमेंट, हमारा सामाजिक परिवेश,
तो कह रहे देखते हुए परिवार के संरचना को, स्ट्रक्चर को, ढांचे को और हमारे हमारे सामाजिक परिवेश को और नॉर्म्स को, रूल्स को देखते हुए कह रहे ये बड़ा ईजी नहीं होगा एक्सेप्ट करना एक ऐसे बच्चे को जिसके माँ बाप साथ में तो हैं लेकिन लीगली मैरिड नहीं है। तो ये कमेटी ने खुद ने कहा है, इसलिए हम इन बच्चों को एआरटी की सुविधा नहीं देना चाहते। ऐसे बच्चे एआरटी का सहारा लेके पैदा ही ना हो, है ना, ऐसा हम चाहते हैं। इट की वो रिकॉर्डेड, इट की वो will not be. Milieu का मतलब होता है परिवेश, एनवायरनमेंट, खास करके आपका आसपास का सामाजिक सोशल एनवायरनमेंट। अच्छा वर्ड है, वन वर्ड है सोशल एनवायरनमेंट के लिए मिल्यू। पेरेंट्स की वर्ब है आर। और कुछ देखने वाला है, ध्यान रखना वही है, ऊपर आया था कंसीडरिंग दैट, यहाँ पे आया गिवन। अगर दैट लगा होता इसके बाद में तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट वर्ब का पेयर होना चाहिए था, लेकिन नहीं है, इसलिए गिवन को लगाया गया है। गिवन गिवन दैट में हमेशा जो है फ़र्क करना, डिफरेंस करना सीखो। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है while the law would do well to be cognizant of the sentiments of the people, its purpose is also to nudge retrograde social norms out of their freeze frames towards broader acceptance of differences and preferences. कह रहा है जहां लॉ बिल्कुल सही करेगा, वुड do well, और क्या कॉग्निसेंट होके, अवेयर होकर के भावनाओं से, सेंटिमेंट से लोगों की। लॉ ने देखा कि इंडियन आदमी जो है थोड़ा दकियानुसी होता है, इस तरह की चीज़ों को मानता नहीं है, तो इसकी भावनाओं का सम्मान करेंगे, सेंटिमेंट को देख करके लॉ बनाएंगे। तो कह रहा है उस हिसाब से लॉ बिल्कुल ठीक है। कह रहा है वहीं इसका जो पर्पज़ है ना वो है नज करना, धक्का मारना रेट्रोग्रेड दकियानुसी सोशल नॉर्म्स को, और किससे, इनके फ्रीज फ्रेम से, इनके परमानेंट कॉन्शियस से, किनके, इंडियन समाज के। और किसकी तरफ धक्का मारना है, एक ब्रॉडर एक्सेप्टेंस की तरफ मारना है, बड़े लेवल पे एक्सेप्ट करने की तरफ मानना है डिफरेंसेस और प्रेफरेंसेस को। कुछ लोग होते ही डिफरेंट हैं, आपको देख के लगता है वो औरत है लेकिन अंदर से वो आदमी है, है ना। कुछ लोग अंदर से डिफरेंट होते हैं और कुछ की प्रेफरेंस अलग होती है। तो इनको चीज़ों को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। इक्कीसवीं सदी यही चीज़ को जो है हाईलाइट करती है। आ गया समझ में? तो लोगों के हिसाब से सही हो सकता है, लेकिन अगले पचास साल को देखा जाए तो ये बिल जो है दक्यानुसी कहलाए जाने वाला बिल है। लॉ की वर्ब है वुड do, it's purpose की वर्ब है इज, नज का मतलब धक्का मारना, पुश करना, फोर्स करना, रेट्रोग्रेड, रेट्रोग्रेड प्रोग्रेस के बिल्कुल उल्टे है ना, दकियानुसी पीछे लाने वाले। Cognizant of, aware of, conscious of, किसी चीज़ के बारे में आपको पता होना है ना, ऑफ लगा के बताते हैं तीनों वर्ड्स के बाद। फ्रीज फ्रेम्स क्या होते हैं, आपकी permanent life long point of view, आपके जो दिमाग बन जाता है ना बचपन से, जो मॉरल्स बन जाती हैं वो आपके फ्रीज फ्रेम्स कहलाते हैं। वो ऐसे फ्रेम्स हैं आपके दिमाग के जो फ्रीज हो चुके हैं। अब चालीस साल पचास साल की उम्र में आके आपको समझाया जाए तो आप मानोगे नहीं, तो आपको अगर कानून के जरिए समझाया जाए तभी आप इन चीज़ों को मानोगे, क्योंकि आपका फ्रेम फ्रीज फ्रोजन है। बढ़िया के फ्रीज फ्रेम आपका परमानेंट परसेप्शन।
कह रहा है legislators have also pointed out that the surrogacy bill intrinsically connected with the ART bill was pending in the RS and that it would only be appropriate that both bills be considered together before they are passed. कह रहे हैं जो कानून निर्माता हैं, जो लेजिस्लेटर्स हैं, जो हमारे नेता हैं संसद में बैठे हुए, उन्होंने इस चीज़ की तरफ भी पॉइंट आउट किया है कि एक सरोगेसी बिल जो 2019 में आया था, कह रहे जो कि इंट्रिंसिकली कनेक्टेड विद है, जो कि इसेंशियली, जो कि अपने नेचर की वजह से जुड़ा हुआ है इस एआरटी बिल के साथ जो आप अभी अभी लाए हो। कह रहे उन्होंने पॉइंट आउट किया है कि ये जो बिल है इस तरह का जो इससे कनेक्टेड है ये पेंडिंग है राज्यसभा में, और कह रहे ये बड़ा ही अप्रोप्रिएट होगा, ये बहुत ही ओनली भी अप्रोप्रिएट होगा, सही होगा कि दोनों बिल्स को एक साथ कंसिडर किया जाए इससे पहले कि वो पास हों। तो दोनों बिल एक ही तरह की बात करते हैं। सरोगेसी में आप किसी माँ के आ, मतलब उसकी कोख से अपना बच्चा पैदा करवाते हो, वो सरोगेट मदर बन जाती है। तो कुछ कुछ एआरटी का ही पार्ट होता है सरोगेसी जो है जो प्रोसेस। तो अगर ये बिल बचा हुआ है तो इन दोनों बिलों को एक साथ में लेकर के, एक साथ इन पर विचार करके एक साथ इनको पास करो, ऐसा कहना है कानून निर्माताओं का। लेजिस्लेटर्स की वर्ब है also have also pointed out, bill की वर्ब है वॉज, राज्यसभा लोकसभा के आगे हमेशा द लगाएं, पार्लियामेंट के आगे द नहीं आता, आप जानते हैं ना अच्छे से। इट की वर्ब है would only be, both bills की वर्ब है be considered present subjunctive mood में। यहाँ पे पैसिव वॉइस लगी हुई है, वर्ब का बेस फॉर्म आया हुआ है बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म कंसीडर्ड। दे की वर्ब है आर पास्ट। इंट्रिंसिकली मतलब अपने नेचर के हिसाब से, नेचुरली, इंट्रिंसिकली मतलब बाय वेरी नेचर। चलिए कह रहा the ball is now squarely in the court of the upper house, legislators can still set right the omissions and introduce the spirit of justice in the letter of the law. कह रहे जो बॉल है अब पाले में है सीधे सीधे कोर्ट के अपर हाउस की, समझ गए ना, squarely in the court of the upper house. Upper house का मतलब है राज्यसभा, कोर्ट का मतलब है इसका जो अदालत। तो अपर हाउस की अदालत के अंदर ही उसके पाले में अब बॉल है सीधे सीधे। राज्यसभा डिसाइड करेगी इस बिल में क्या करना है। और कह रहे जो राज्यसभा में लेजिस्लेटर्स बैठे हैं वो अभी भी राइट कर सकते हैं सेट, सेट राइट करना मतलब मेक अमेंड करना, किसी चीज़ को सही करना। तो वो अभी भी इसकी भरपाई कर सकते हैं, सही कर सकते हैं जो ओमिशंस इस बिल में हमने किए हैं इन एल जी बी टी क्यू वालों के, और इंट्रोड्यूस कर सकते हैं उस भावना को, उस इंटेंशन को जो है न्याय की, जस्टिस की, इंसाफ की, और किसमें, लेटर ऑफ द लॉ में, लॉ की भाषा में, लॉ के लेटर में, लॉ की लिखावट में। समझ में आ गया? तो राज्यसभा के हाथ में सब कुछ है, अगर उनका दिमाग सही तरीके से काम करे तो इस लॉ को सही भाषा में लिखा जाए, सब लोगों को इसको इसमें जो इंक्लूड किया जाए। बॉल की वर्ब है इज, लेजिस्लेटर्स की वर्ब है can still set set right. Legislation नहीं है ये, आप सोच रहे हो सर एस कैसे आ गया, लेजिस्लेशन कानून होता है, ये लेजिस्लेटर है, लेजिस्लेटर मतलब कानून को बनाने वाला, इसके आगे एस आ सकता है। सेट राइट का मतलब होता है मेक अमेंड विद करना, किसी चीज़ में सुधार लेकर के आना। इंट्रोड्यूस भी लेजिस्लेटर्स की दूसरी वर्ब है।
Can introduce, है ना। लेटर का मतलब होता है लिखावट, द लेटर ऑफ समथिंग मतलब how something has been written. इसी पे एक इडियम बनती है letter and spirit. The law will empower the poor in letter and spirit. Law जो है पुअर को एम्पावर करेगा, गरीब लोगों को ताकत देगा, अपनी लिखावट में भी ऐसा है और अपनी स्पिरिट में भी ऐसा है। इसका इंटेंशन भी वही है और लिखा भी वैसा ही गया है, है ना। लेटर एंड स्पिरिट नाम की इडियम को ऐसे ही लिखा जाता है। आप कैसे लिखे गए हो, किसी चीज़ को कैसे लेटर में लिखा गया है और वास्तव में उसका मीनिंग क्या है, उसकी स्पिरिट, लेटर एंड स्पिरिट। चलिए यहीं पर रैपअप करेंगे। थोड़ा वो क्या है, मुझे लगा कौन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, है ना। जब मैं पढ़ता हूँ तब मुझे फील नहीं होता, जब आपको पढ़ाता हूँ ना डिटेल में तब मुझे कई चीज़ें फील होती हैं। तो क्विज मैंने ज़्यादा मुश्किल बनाया नहीं है। मिलियो आप जानते हो, बता दोगे इन चारों में से कौन सा होता है वन वर्ड का मीनिंग मिलियो का। स्पेलिंग मैंने आपको अच्छे से करवा दी है कंटिन्यू वैक्यूम की, ये भी आपको चेक करनी है कौन सी सही है। इसमें आपको दो एरर्स निकालनी है। पहले निकालनी है कन्फर को कैसे यूज़ करना है, इसके बाद में क्या लगाना है, टू लगाना है, अपॉन लगाना है, एट लगाना है, ऑन लगाना है, ये आप चेक करके बताओगे। दूसरा आपको देखना है निप, निप इसके बाद में कौन सी प्रेपोजिशन यूज होती है, तो nip the cross border terrorism in the bud, at the bud या ऑन the bud, ये आप खुद से चेक करके बताओगे। तो दो एरर्स मिलेंगी इसमें आपको, दो क्वेश्चन ये हो गए। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका किससे रिलेटेड, आरसी से रिलेटेड। इस क्वेश्चन को मैं आपको करवा देता हूँ। कह रहा है which of the following alternatives is not one of the salient features of the ART bill. इनमें से कौन सा ऑल्टरनेटिव जो है एआरटी बिल का सेलिएंट फीचर नहीं है। सेलिएंट मतलब इंपॉर्टेंट, फीचर मतलब गुण, तो इसका कौन सा इंपॉर्टेंट, अ, स्पेशलिटी नहीं है इस बिल की। तो बिल हमने डिटेल में बढ़ चुके हैं, है ना। अब उसी में चार अपने पास ऑल्टरनेटिव है। पहला ऑल्टरनेटिव है to curb illegal embryo trafficking, curb करना, कंट्रोल करना इलीगल भ्रूण की ट्रैफिकिंग को, लेन देन को, बिल्कुल ठीक है। बिल चाहता है वास्तव में इस चीज़ को कि मैं कर्ब करूं, तो ए तो इसका सेलिएंट फीचर है। हमने पूछा कौन सा नहीं है, है ना, ए आपका आंसर नहीं होगा। To safeguard the interest of the children born out of ART by same sex couples, interest को बच्चों के सेफ गार्ड करना जो कि सेम सेक्स कपल से निकलते हैं। दो आदमियों ने शादी कर ली, बच्चा पैदा करवा लिया डॉक्टर के जरिए, है ना, या दो औरतों ने कर ली, तो ऐसे बच्चों के इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करना, तो ये हमने पढ़ा था, है ना, बच्चों के इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करना, ये हमने सुना है, ये आया हुआ आर्टिकल में कहीं, अभी पढ़ेंगे इसको फिर से। To do away with the mistreatment of poor, the poor egg and sperm donors, do away with करना, खत्म कर देना मिसट्रीटमेंट को, बुरे बर्ताव को, गरीब एग और स्पर्म को डोनर करने वालों को, ये बिल्कुल ठीक है, लिखा ही हुआ था इसमें, वो लोग जो अपने हालातों की वजह से डोनेट करते हैं उनका ट्रीटमेंट अच्छे से हो, तो ये भी इसके अंदर एक सेलेंट फीचर था। और चौथा है to establish a national registry and national registration authority for all assisted reproduction facilities. Establish करना एक नेशनल रजिस्ट्री को, डेटाबेस को, और एक डेटाबेस को संभालने वाली अथॉरिटी को सभी इस तरह के क्लिनिक्स के लिए। चौथा भी सही है। अगर आप सीधे सीधे लापरवाही से पढ़ोगे तो चारों ही आपको सही लगेंगे, लेकिन ध्यान से देखो, सेफ गार्ड इंटरेस्ट को करना है उन लोगों के जो सेम सेक्स कपल्स के नहीं है।
साफ साफ बिल में लिखा हुआ है सेम सेक्स, यहाँ पे लिखा ना children born out of ART, safeguard तो करेंगे इंटरेस्ट को जो एआरटी से निकले हों, लेकिन सेम सेक्स कपल्स को इस बिल में नहीं लिया गया है, सिंगल मैन इस बिल के पार्ट नहीं है, समझ गए ना। तो ये हमने आधा ही सही मानेंगे इसको, आधा गलत है। सेम सेक्स कपल्स को पूरी तरीके से हम सेफगार्ड नहीं कर रहे हैं, हाँ बच्चों को कर रहे हैं जो कि नॉर्मल बच्चे होते हैं, जो कि मेल और फीमेल के होते हैं। अब इसमें ऐसा भी नहीं है कि, अ, लिव इन को लिया और लिव इन वालों को बच्चों को भी नहीं लिया, तो सारे बच्चों को हमने एआरटी वालों को नहीं लिया। तो कहने का मतलब है बी जो है ना, बी वो अपने नेचर से फॉल्स है, बी आपका आंसर बनेगा। थोड़ा सा डीप में जाके पढ़ते तभी इसको कर पाते। इस तरह के क्वेश्चंस आपको बैंक्स में बहुत मिलेंगे, खास करके मेंस में। चलिए मुलाकात होगी कल की वीडियो में, कल की क्लास में। एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें इस वीडियो को। एक क्वेश्चन रख रहा हूँ डिस्क्रिप्टिव का, आपके हिसाब से लिव इन कपल्स और सेम सेक्स कपल्स को एआरटी टेक्निक्स का फ़ायदा मिलना चाहिए हमारे देश में या नहीं? हाँ या ना में जवाब दें और तीन सेंटेंसेस के अंदर अपना आर्ग्यूमेंट भी पेश करें, क्यों मिलना चाहिए और क्यों नहीं मिलना चाहिए। शब्दों की मर्यादा बनाए रखें कमेंट सेक्शन में, है ना, लड़ाई झगड़े के लिए नहीं है, अपने नॉलेज को इंक्रीज करने के लिए। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू कोर्सेज, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको ऐप रिलेटेड, कोर्स रिलेटेड आपको क्वेरी सारे रिप्लाई मिल जाएंगे। आईओएस के लिए भी ऐप लॉन्च हो गई है, आईफोन वाले भी फ़ायदा उठा सकते हैं कोर्सेज का। Until then signing out.